नमस्ते मैं हूँ देव द्रिश्टीकॉन प्रोडक्शन से और आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर आज हम बात करने वाले हैं बेसिक म्यूजिक थियोरी की हम जादा डीप में नहीं जाएंगे बिकोज म्यूजिक थियोरी एक बहुत ही वास सब्जेक्ट है लोगों को 20-20 साल लग जाते हैं इस सीखने में और अगर हम जादा डीप जाएंगे तो आपके सिर के उपर से निकलना शुरू हो जाएगा तो फिलहाल हम बहुत ही बेसिक चीजों की बात करेंगे सबसे पहले मैं जो स्टार्ट करना चाहूंगा जो हम बचपन से सुन रहे हैं जो हम बचपन से सिंपल सुन रहे हैं वो क्या चीज़ है ये एक scale है जिसको हम बोलते है major scale किस तरह से हमने एक lecture में मुझे उसका lecture number याद नहीं है बट आप पीछे अगर search करेंगे तो मिल जाएगा how to find the key मान लीजे मैंने कोई एक गाना सुना और हमिंगर के उसकी key निकाली और key निकली है मेरी C अब key तो आगे मेरी C लेकिन आप फिर पूछते हैं कि scale क्या है तो simple इसका major scale क्या होगा simply C के उपर अगर मैं जाता रहूँगा तो सिरफ मेरी जो wide keys होंगी तो लगा के देखते हैं आपने देखा है मैंने सिर्फ यहां पर wide keys लगाई है यह है मेरा major scale मैं यहां से जाता हूँ इस पर click करता हूँ यहां पर है stamp stamp पे अगर आप जाते हो तो बहुत सारी चीज़ें आपको यहां नजर आ रही है यहां से मैं गया melodic chords, melodic scales scales के अंदर अगर मैं जाता हूँ तो major इस पर मैंने click किया यहां click करते है यह देखिए मैंने वो stamp select की है major exactly वहीं वहीं वह लगती जा रही है C से लेके B तक total मेरे होगे 7 सुर सारे, गामा, पादा, नी उसके बाद सा फिर से अपने आपको repeat करता है जो यहां लग जाता है अब इसके ऊपर हम वापिस आएंगे सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूँ दो terms हैं जो आपको life में याद रखनी हैं बहुती easy है whole step, half step हो सकता है यह आपको पहले भी पता हो लेकिन जिन students को नहीं पता वो कृपया ध्यान दे कोई भी मेरा note C ही ले लेते है C पे पढ़ाना थोड़ा आसान रहता है यह है मेरा note अगर आपको कोई बोले मैं इसे प्यानो रोल के पास ले आता हूँ इस section अब half step क्या है बिना काली की या वाइट की को भूल के बस जो इसके साथ लगी हुई है किसी भी note के साथ अगर मैं एक उपर जाता हूँ तो वो है मेरा एक half step आगे अगर मैं पीछे जाता हूँ तो वो है एक half step पीछे उसी तरह से whole step क्या है दो half step मिलके एक whole step बनाते है अगर कोई आपको बोले यह मेरा base note है यह मेरा root note है और एक whole step आगे जाओ तो इसका मतलब होगा एक, दो whole step एक whole step पीछे जाओ half, half यह एक whole step मैं पीछे आगया आपको कोई बोले तीन half step उपर जाओ एक, दो, तीन यहां से दो whole step उपर जाओ एक, दो एक, दो तो मैं आशा करता हूँ कि आपको समझ आ गया होगा बहुत ही easy है half step plus half step equal to whole step इसे हम करते हैं या remove अब यह चीज मैंने आपको क्यों बताई है यह जो आप screen पर देख रहे है इसका आप screen shot भी ले सकते है major scale और minor scale यहां पर बताई गए है w is whole step h is half step अभी minor के ध्यान मत दीजिए सिर्फ major पे दीजिए जो मैंने आपको बताया है सारे गामा पादानी किस चरह से यह है अगर आपको यह याद रखना हो life में तो बहुत ही आसान है where was he when we were here where was he when we were here आप इस तरह से याद कर सकते हैं लेकिन अगर आपकी याद करने की शक्ति बहुत अच्छी है तो आप इसे डबलियू एच डबलियू एच जिस तरह से भी है उस तरह से भी याद कर सकते है अब यह चीज मेरा major scale है मैं क्या करूँगा वापिस मैं यहाँ जाता हूँ और मैं एक note लेता हूँ C और अब कोई मुझे बोलता है कि C major scale क्या है तो आईए C major scale बनाते हैं पहले hole एक दो फिर hole एक दो फिर half यानि बिल्कुल साथ वाला फिर hole एक दो फिर hole एक दो फिर से hole step एक दो और आखिर में एक half step एक अगर आप देखें तो exactly वही चीज़ बन गई है यह हुआ मेरा C major scale थीक है आपको पता लगया है major scale क्या चीज़ है अब यहां तो मैंने आपको सिर्फ बताया है C major scale मान लीज़े आपकी जो की है वो है यह A sharp तो आपका A sharp major scale क्या बनेगा hole step एक दो hole step एक दो half step साथ वाला तीन hole step एक दो एक दो हाफ स्टेप अब इसे जब आप सुनते हो तो फिर वो ही चीज़ आती है सारे गामा पादा नी सा तो जो scale है मेरा major वो ही हमेशा रहता है सारे गामा पादा नी सा सा निधा पामा गारे सा सिर्फ की जो उसकी है जो उसका root note है ये इसे हम कहते हैं root note, tonic भी बोल सकते हैं इसको ये सिर्फ change होता है C से अगर मैं major scale शुरू करूँगा तो वो ही चीज आई अगर मैं यहां से A शाप से लेता हूँ तो भी वो ही चीज आती है, मेरा key note change हो जाता है ये हुआ मेरा major scale मैं इसे वापिस हटाता हूँ, हम C भी बात कर रहे थे अगर आपके पास कोई midi board है तो आपका भी play करके देखिएगा आपका भी live play कर रहे हैं, आपके सामने चार students बैठे हैं, कोई चार दोस बैठे हैं क्यूं? क्यूंकि आपका scale maintain रहेगा आप C major पर ही चलते जाएंगे अगर, मान लिजे आप C major पर ना भी चल रहे हुए तो आप A minor पर चल रहे होंगे अब ये चीज कैसे आई? ये चीज आपने याद रखनी है बहुत ही simple है, अगर अभी समझ नहीं भी आती है तो आगे जाके दिरे-दिरे आपको समझ आती ही रहेगी A minor is relative minor to C C major is relative major to A पहले, मैं C से शुरू करता हूँ और सिरफ white, जो कीज हैं, उसको touch करूँगा ठीक, अब मैं आता हूँ A पे और सिरफ white कीज को ही क्लिक करूँगा सिरफ white कीज को ही क्लिक करूँगा, मैं A से शुरू करके यहाँ पर लगाते हैं अब यह जो है, अगर मैं white कीज पे ही चलता जाता हूँ सी को root note लेके, तो वो बनता है मेरा सी major scale अगर मैं A से शुरू करता हूँ और चलता हूँ white notes पे ही तो बनता है मेरा वो A minor scale कैसे? minor मैंने एक लिया A root note whole step एक दो half step साथ वाला दो whole step एक दो एक दो एक half step फिर से साथ वाला दो whole step एक दो एक दो अब अगर आप देखें मैंने इस तरीके से वहाँ चलाया और simply मैंने white case पे click करके सारे gamma किया था exactly वो ही notes आपके सामने नजर आ रहे हैं तो अगर आप white case पे चलते हैं C से शुरू करते हैं C major A से शुरू करते हैं A minor लेकिन अगर आपने किसी भी और note से शुरू करना हो तो आप बस याद रखेंगे इसको where was he when we were here इसकी भी आप कुछ भी बना सकते हैं major scale या minor scale whole step, half step, whole step, whole step ये सब करके आप आगे-आगे चलते जाएंगे अब ये तो हो गया मेरा scale इसे भी remove इसको भी remove करते हैं कोई और note लेते हैं कोई black की लेते हैं चलिए G sharp लिया दो whole major की बात कर रहे हैं एक दो, एक दो एक half तीन whole एक half साथ वाला अब हम इसे देखके लगाते जाएंगे वही चीज आ गई, अब scale का फाइदा क्या है, मेरे गाने की जो key थी, मैंने humming करके निकाली G sharp आ गई, scale मैंने रखा, G sharp major scale उसका फाइदा क्या है मैं कोई भी चीज, कोई भी melody कोई भी chord, chord की बात हम थोड़ी देर में आगे करेंगे, कोई भी melody जब मैं बनाऊंगा, तो अगर मैं इन notes को ही use करूँगा, तो मेरा गाना कभी भी बेसूरा नहीं हो सकता, देखी मैं कहीं भी कुछ भी click करूँगा, बस ये ध्यान रखूँगा कि यहीं यहीं लगने चाहिए जहाँ जहाँ ये note लगे होए है तो देख रहे हैं, कहीं भी कोई भी note लगाता गया, लेकिन सुनने में लग रहा है वहाँ कितनी अच्छी melody बना दी है क्योंकि मैंने exactly वहीं वही note लगाए है जहाँ मेरा scale बोलता है अगर मैं off लगाऊंगा जैसे यहाँ मेरा नहीं आता यहाँ लगा दिया, चलिए इसको रखते हैं बीच में कहीं लगाएंगे यहाँ लगा दिया, अब ये वाले पर भी नहीं आता तो इसको यहाँ लगा दिया ये वाले पर भी नहीं आता तो इसको यहाँ लगा दिया, सुनते हैं बेसुरा लग रहा है वो बेसुरा इसलिए लग रहा है क्योंकि वो off scale है simple बात तो जब आप गाना गा रहे होते हैं और सामने वाला बोलता है कि आप सुर में नहीं है इसका मतलब यही होता है कि आप scale से बाहर जा रहे हैं आपके कुछ words, कुछ notes आपके scale से off जा रहे हैं इसलिए आप बेसुरे sound कर रहे होते हैं अब हम बात करेंगे octave की आपको मैंने पहले ही बताया था octave क्या चीज़ है C5 से C6 के बीच में एक octave है C4 से C5 के बीच में एक octave है ज़रूरी नहीं है कि यह notes मैं उसी octave में रखूँ इसे मैंने copy किया और control प्रेस करके उपर की direction एक बार दबाई यह अगले octave में भी आ गया है इसे देखके अगर मैं और चीज़ें भी लगाता जाओं नीचे वाले octave को इदेखके भी कुछ लगाता हूं प्रेस करके लगाता हूं सुनते हैं copy paste control नीचे की direction यहां भी कुछ लगाएंगे तो आप देख रहे हैं जहां जहां मेरा scale बोलता है अगर मैं वो वो note सी लगाऊं तो मेरा गाना बेसुरा नहीं होता यहां गए stamp पर गए फिर से scales में गए scales में मैं गया major g sharp click किया आप देख रहे हैं exactly उस stamp ने वही वही पर वो scale के notes लगा दिये हैं control A delete अब हम बात करेंगे chord की दो तरह की chords हैं जिसमें हम आज बात करेंगे और 80-90% गानों में उस तरह की chords ही लगती हैं major, minor जितने भी hit गाने आप सुनते हैं ज़्यादा तर major और minor पर ही बने होते हैं यहां क्लिक किया stamp पर गए scale में गए major पर गए c5 क्लिक किया simple वो ही white मेरे keys c5 scale बन गया अब आपने शायद यह word कहीं सुना हो triad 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 क्या चीज है मैं अगर अपनी major chord या कोई chord बना रहा हूँ मैं यहां zoom करता हूँ देखते हैं उसमें क्या होता है 135 इस तरह से वो लगानी होती है किस तरह से यह मेरा हुआ root note तो मुझे पहले लगाना है 3 1, 2, 3 फिर लगाना है 5 1, 2, 3, 4, 5 सुनते हैं यह बनी मेरी c major chord लेकिन इससे भी आसान तरीका कैसे हो याद रखिएगा हमने जो बात की है half steps की उन्हें हम semi tones भी बोलते हैं simple note भी बोल सकते हो आगे चलने वाला note पीछे आने वाला note हम बात करेंगे major chord की major chord बनेगी 4 प्लस 3 semi tones से minor chord बनेगी 3 प्लस 4 semi tone से किस तरह से यह मेरा एक note है इसमें हम क्या करेंगे 4 प्लस 3 1 2 3 4 प्लस 3 1 2 3 4 प्लस 3 major chord c major उसी तरह से c ली लेकिन हम c minor बनाएंगे 3 प्लस 4 1 2 3 1 2 3 4 यह हुई मेरी minor chord c major की sound c minor की sound एक layman भाषा में अगर बताया जाए तो जब भी किसी को बताया जाता है major और minor chord में main difference क्या होता है सुनने में major chords हमेशा happy happy होंगी अच्छे खुश खुश minor हमेशा थोड़ी sadness की तरफ होगी मैं आपको सुनाता हूँ happy c major c minor 3 प्लस 4 वाली थोड़ी सी sad थोड़ी सी sadness की तरफ जाती है और फर्क सिरफ एक note का ही है 4 प्लस 3 था 3 प्लस 4 था अगर ये बीच वाला note उपर आ गया तो बनती है major तो अब हम वापिस यहाँ क्लिक करते हैं stamp लेते हैं scale लेते हैं फिर से major इस पे क्लिक किया ये आ गया है अब मैं chord progression की बात करूँगा मेरे इस गाने में chords किस तरह से लगे आईए देखते हैं basic C से शुरू करते हैं जो मेरा पिछला lecture था जो काफी लंबा हो गया था उसमें मैं गाना बना रहा था एक पूरा आपको मैंने बताया किस तरह से गाना बना है उसमें भी जब मैं chords लगा रहा था तो आपने देखा होगा मैं साथ साथ हम इंग करता था एक दो तीन चार एक दो तीन मैं इसके लहटा दूँगा ताकि आप ज़्यादा confused ना हो इसे कि आप पीछे अब मैं कोई भी गाना गुन गुनाता हूँ नीचे मैं क्या चाता हूँ chords इस तरह की चल रही हो तो पहले मैं single note देखूँगा ठीक है लगा दिए एक एक note पहले वाले पे मैंने क्या किया चार प्लस तीन अब ये ज़रूरी नहीं है कि अगर मेरा scale major है तो उसमें सिर्फ major chords आएंगी या अगर मेरा scale minor है तो उसमें minor chords आएंगी ऐसा बिलकुल भी नहीं है major chord minor chord दोनों किसी भी scale में आ सकती है depend करती है आपकी melody को क्या चीज sport कर रही है चार प्लस तीन चार प्लस तीन यहीं गई किस तरह से मैंने humming करके देखी अगर मैं minor लगाता मुझे ऐसा feel आए कि यह यह यहां नहीं जा रही है वापिस major लगाई तीसरा यहां भी major चले गई चलिए तुक्के वाली बात है कि यहां पर चारों ही major जा रही है बट ज़रूरी नहीं है कि किसी भी scale में जब हम chord progression लगा रहे हैं तो हमेशा हो major हो minor भी जा सकती है हम कोई और भी लेके देखते हैं मैंने फिर से इसे किया delete हमिंग की उससे चार नोट मिल गए इसलिए यहां की जगा मैंने यहां लगाया क्यूँ? यह कहीं और जा रहा है ठीक अब मुझे इसके हिसाब से chords लगानी है minor 3 प्लस 4 किस तरह से? मेरी feel के हिसाब से अगर मैं उपर लेता 4 प्लस 3 4 प्लस 3 3 प्लस 4 चलिए यहां पर वो example भी आ गया कि एक scale की अंदर minor chord भी लग सकती है major chord भी लग सकती है इसके उपर अब हम लगाएंगे कुछ notes इससे पहले मैं एक और चीज़ आपको बता दूँ chord inversion chord inversion क्या चीज़ है? I-N-V-E-R-S-I-O-N inverted chords भी हम उसे बोलते हैं simple क्या चीज़ है? यह अगर मैं इसको C sharp 5 की जगा C sharp 4 कर दूँ तो chord वही है दिखने में अब यह लग रहा है 5 plus 3 बन गया है आप बोलोगे 5 plus 3 तो कोई chord थी नहीं यह क्या हमें तो 4 plus 3 है 3 plus 4 बताई गई थी यह वही चीज़ है बस invert हो गई है इसकी leading note जो है front पे A आ गया है B, 4 को मैं करता हूँ B3 sound वही कर रही है लेकिन थोड़ा bass आ गया है क्यों जो leading note था मैंने उठा के थोड़ा bass side पे कर दिया है यह मैंने किया remove वही C sharp जो मैंने 4 लगा दिया था दोनों को सुनते है यह F sharp यह लगा मेरा यहां C sharp F sharp A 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 chord same ही है लेकिन उपर निचे लगी होई है इसका leading note A है इसका leading note C sharp है इसका leading note F sharp है तो chord same है scale भी वही है लेकिन मेरी जो chords है मैंने invert कर दिया है इससे थोड़ा flavor आ जाता है आप देख रहे है वह sound exactly same ही कर रही है लेकिन हलका हलका फरक आ रहा है क्यों वहाँ पर जाता है यह एक अलगसा flavor बाहर निकलके आ रहा है क्योंकि थोड़ा यह अपर frequency का है frequencies की बात हम तब करेंगे जब हम filters के उपर आएंगे तो यह तो होगी मेरी chords इससे जादा पताऊंगो तो आपको confusion हो जाएगी आपने सिरफ major और minor chords की ही practice करनी है और final मैं आपको एक और चीज़ बता दूँ जो मैंने खुद पे भी बहुत दिर तक life में apply की है और बहुत सारे musicians पे apply होती है आपको theory में बंद कर काम नहीं करना है आप एक गाना बना रहे है और आपको मन में यह आ रहा है क्या यह scale पे है आपको क्या करना है simple सी बात है बहुत सारे गाने सुनिये अलग अलग भाशा के गाने सुनिये अपनी listening बढ़ाईए उससे क्या होगा आपके कान train होंगे जब आप कुछ बनाने लगेंगे अब यह देखिए 3 प्लस 4 4 प्लस 3 4 प्लस 3 मुझे कैसे पता लगा है माइनर और मेजर आनी चाहिए थी इसे पकड़के आपने देखा भी होगा मैं ऊपर नीचे करके देख रहा था कि यहाँ नहीं सेट बैठती यहाँ सेट बैठती वो मुझे कौन बता रहा है कि यहाँ नहीं सेट बैठती आए थोड़ा इसके उपर कुछ भर के देखते हैं आपने देखा है वो किस तरह से लगता गया मेरे मन में आता गया जैसे ऐसे आप भी काम करते जाएंगे एक्सपिरिंस बढ़ता जाएगा आपके मन में भी मैलेडी जहां जाएगी अपने क्लिक होता जाएगा लगाते टाइम मैं कहीं बार ये करता हूँ ये सही है क्यों वो मेरे कान बता रहे होते हैं कि यहां लगाओगे तो सही नहीं जाएगा music theory नहीं बता रही होती और अगर वो बिलकुल सही बैठ गये तो अपने आपी पीछे से music theory बोलती है हाँ तुने सही लगाया नीचे आते हैं f sharp की bass दे देते हैं कफे नीचे जाएगी अगर ए डी पर याए चलिए कोई पात नीचे लगाते हैं और इक फिर सही लगाते हैं यह है मेरा D, मैं बीच में कहीं लगा रहा हूँ, C sharp, B, C sharp, थोड़े dominating हो गए है, select किया, shift प्रेस किया, velocity थोड़ी कम कर दी, यह जो आपको पहला दूसरा lecture मैंने velocities बताई थी, यह किया, इसकी थोड़ी सी और कम कर देते हैं, इससे भी कम काफी अच्छी चीज़ बन गई आप इसको देखकर भी ट्राइ कर सकते हैं सुनता हूँ और बताता हूँ इसका scale क्या होगा बी तो आगया की नोट scale आगया B minor, पता नहीं आगये जाके क्या बनेगा, लेकिन शुरू में जो पहला है वो तो बिल्कुस सही जा रहा है तो प्रैक्टिस कीजिए, जितनी मैंने थियोरी बताई है, इतनी पढ़िए, इससे ज़्यादा कन्फ्यूज होने की जरूरत नहीं है अगर आपको इतनी थियोरी अल्रेडी पता थी, बहुत ही अच्छी बात है, और ज़्यादा सीखिये मुझे मालू मैं पहली बार में ये चीज easily समझ नहीं आती है, मेरे भी समझ नहीं आई थी, मुझे लगता है रह्मान साब के भी पहली बार में ये समझ नहीं आई होगी लगातार हम रोज प्रैक्टिस करते हैं, तब जाके धीरे-धीरे ये चीज पता लगती है आपकी कोई भी क्वेरी हो, कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, within 24 hours मैं कोशिश करूँगा, कि मैं उसका reply करूँ और आपको बताऊँ तो मिलते हैं आगले लेक्चर में, तब तक के लिए देव द्रिश्टिकोन प्रोडक्शन्स, साइनिंग आउट, नमस्ते